तुर्की में अचानक कुछ ऐसा हुओ है जिसकी कल्पना ना तो भारत ने की थी और ना ही पाकिस्तान ने तुर्की में भारत को बैठे बिठाए एक ऐसी जीत मिली है जिसने पाकिस्तान को रोने पर मजबूर कर दिया है क्योंकि पाकिस्तान को भारत के खिलाफ सिर्फ एक ही मजबूत मुस्लिम देश का साथ मिला था और वो देश तुर्की था लेकिन तुर्की आसमान से जमीन पर आकर गिर गया है कटर सोच और भारत से गद्दारी करने वाले एर्दोवान अपने साथ तुर्की को भी ले डूबे एर्दोवान के खिलाफ बगावत शुरू हो गई है और इस बगावत में तुर्की के आम लोग भी शामिल हो रहे हैं तुर्की के राश्ट्रपती एर्दोवान को बहुत ही बड़ी और शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा है 21 वर्ष पहले सक्ता में आए एर्दोवान की ये पूरे देश में पहली हार है तुर्की की प्रमुख विपक्षी पार्टी ने इस्तानबुल और अंकारा समेत देश के कई बड़े शहरों में हुए स्थानिये चुनावों में जीत हासिल कर ली है मज़े की बात देखिए कि इस्तानबुल में तो मेर चुनावों में एर्दोआन ने खुद प्रचार की बागदोर संभली थी एर्दोआन इसी शहर में पले बढ़े थे और वो इस्तानबुल के मेर भी रह चुके हैं नतीजों के बाद एर्दोआन के समर्थक सडकों पर उतर आये हैं ये सभी दंगे कर रहे हैं तोडफोड कर रहे हैं चुनावों को फर्जी बता रहे हैं तुर्की का इतिहास रहा है कि जो मेर चुनावों में अच्छा प्रदर्शन करता है उसका राश्ट्रपती बनने का रास्ता साफ हो जाता है। वैसे तो एर्दोवान को दो हजार अठाईस तक राश्ट्रपती रहना है। लेकिन देश में हुए मेर चिनावों को देखने के बाद लग रहा है कि एर्दोवान के खिलाफ पहले ही बगावत हो जाएगी तुर्की के लोग एर्दोवान को कोस रहे हैं कि देश की करंसी बुरी तरह से गिर गई है देश में महंगाई दर 70 फीसिदी तक पहुँच गई है एर्दोवान तुर्की को मुस्लिम देशों का लीडर बनाने के चकर में कटर ताकी और ले गए एर्दोवान की कटर आर्थिक नितियों के कारण देश में महंगाई आस्मान चू रही है पिछले 10 सालों में तुर्की की करंसी लीरा भारतिये रुपए के मुकाबले 93 प्रतिशत गिर गई है 2013 में एक लीरा के बदले 31 रुपए मिलते थे और अब 2024 में एक लीरा के बदले सिर्फ 2 रुपए 60 पैसे मिलते हैं तुर्की ने अपने आसपास पाकिस्तान और अजर्बैजान जैसे भारत विरोधी देशों को रखा पिछले साल आए भुकंप में भारत की मदद का अफमान करते हुए कश्मीर का मुद्दा उठाया पाकिस्तान को जम कर हतियार बेचे लेकिन भारत से गद्दारी और कर्मो का फल एर्दोआन को ले डूबा